जय हिंद दोस्तों, welcome to GK classes. मैं आशा करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी तरह से चल रही होगी। अगर आप बीएड एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज की क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, आज की जो क्लास चलेगी आपकी वो मैथ की क्लास चलेगी और इस क्लास के अंदर हम लोग बात करेंगे क्रमचय और संचय के बारे में, permutation combination के बारे में। क्रमचय और संचय के जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थीं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो मैं सारी चीज़ें आपको बता चुका हूँ। ठीक है, मैंने यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस पहले ही लिख रखे हैं, इन क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो जितनी भी चीज़ें हम लोग पढ़ चुके हैं उन सारी चीज़ों को यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। कुछ छोटी मोटी चीज़ें बची हुई हैं वो इस क्लास के अंदर आपका पूरा हो जाएगा। ठीक है, आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपका ये चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, कुछ चीज़ें अगर रह जाती हैं तो हम लोग जब प्रैक्टिस करेंगे तो सारी चीज़ें पूरी हो जाएंगी। ठीक है, अगर आप क्लास से जुड़ गए हैं तो क्लास को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि आपके दोस्त भी क्लास से जुड़ जाएँ, उनका भी फ़ायदा हो पाए। साथ ही साथ आपकी हिंदी की क्लास, जीके जीएस की क्लास, मैथ की क्लास, साइंस की क्लास, जनरल एप्टीट्यूड की क्लास, फिजिक्स की क्लास रेगुलर चल रही हैं। तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा ताकि आपको रोज़ नए नए वीडियोस मिलती रहें। आओ शुरू करते हैं और लगाते हैं आज का तमाशा, आज का खेल शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका N P four is to N P five equal to one is to two, then find the value of N. यानी आपको एन की वैल्यू बतानी है, जबकि एन पी फोर और एन पी फाइव का रेशियो आपको दिया गया है, ये कितना है, वन रेशियो टू है। तो बहुत सिंपल है, फार्मूला लगाएंगे आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, एन पी फोर, यहाँ पर फार्मूला जो हम लगाने चल रहे हैं वो एन पी आर का फार्मूला लगाएंगे, यानी factorial N divided by factorial N minus R, ये फार्मूला आपको लगाना है। ठीक है, लगा देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एन पी फोर की बात करें तो एन पी फोर का फैक्टोरियल होगा N factorial N upon factorial N minus four divided by, ratio का मतलब होता भाग लगाना। ठीक है, एन पी फाइव है तो factorial N divided by factorial N minus five equal to है वन बाई टू। ठीक है ना, फैक्टोरियल एन से फैक्टोरियल एन कैंसिल हो जाएगा और दोस्तों ये आपका पहुंच गया ऊपर, यानी आपको मिलेगा factorial N minus five divided by factorial N minus four equal to one by two. ठीक है ना, ये हो गया। अच्छा, एक चीज़ और है, एक चीज़ और है, आप यहाँ से सॉल्व करने की आपको ज़रूरत नहीं है, आपको सॉल्व करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप बस एक काम करना, एक काम करना, आप एन की वो वैल्यू यहाँ पर फिट करो, एन की वो वैल्यू फिट करो जिससे इसको सॉल्व करने पर ऊपर की वैल्यू वन आ जाए और इसको सॉल्व करने पर नीचे की वैल्यू टू आ जाए। ये काम आपको करना है। ये नहीं कि इसका आप ओपन करने में कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ओपन करोगे आराम से आ जाएगा, उससे भी आ जाएगा। एक स्टेप और करना है, आपका आंसर आ जाएगा। कैलकुलेशन कोई स्ट्रांग नहीं, कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा नहीं करना है, लेकिन मैं कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि यहाँ से ऑप्शन से हम कर सकते हैं। देखो फोर है, यहाँ पर अगर आप फोर रखते हो एन की वैल्यू तो फोर माइनस फाइव फैक्टोरियल के अंदर नेगेटिव वन बनेगा, और फैक्टोरियल के अंदर मैंने बोला था नेगेटिव नहीं होना चाहिए, तो आपका ऑप्शन ए तो वैसे कैंसिल हो गया, होगा नहीं। फाइव की बात करें, जब आप एन की वैल्यू फाइव पुट करते हो तो फाइव माइनस फाइव क्या हो जाएगा, ज़ीरो, और फैक्टोरियल ज़ीरो की वैल्यू वन होती है। इसका मतलब ऊपर जब हमने आपने एन की वैल्यू फाइव पुट की है तो आपको वन मिल गया। अब ज़रा देखना नीचे भी क्या वन टू आता है, तो जब आप यहाँ पर एन की वैल्यू फाइव पुट करोगे तो फाइव माइनस फोर क्या होगा, वन होगा, और फैक्टोरियल वन की वैल्यू वन आती है, ना कि टू आएगी। तो इसका मतलब फाइव भी नहीं होगा, क्योंकि फाइव तो ऊपर सेटिस्फाई कर रहा है लेकिन नीचे नहीं कर रहा है, तो इसको छोड़ देंगे। एन की वैल्यू सिक्स रखते हैं, सिक्स रखोगे सिक्स माइनस फाइव कितना होगा भाई, सिक्स माइनस फाइव होता है वन, और वन का फैक्टोरियल वन होता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर जब आप सिक्स रखोगे सिक्स माइनस फोर क्या होगा, टू होगा, और फैक्टोरियल टू की वैल्यू टू होती है, मतलब हमारा राइट आंसर होगा सिक्स, यानी एन की वैल्यू हमें सिक्स मिलेगी, जो कि आपका ऑप्शन सी में है, इसलिए इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से भी आपको करना है। हालांकि अगर आप ऑप्शन से नहीं करना चाहते तो आप क्या करोगे, आप कुछ नहीं करोगे, इसको क्या लिखोगे, एन माइनस फाइव है, यहाँ से एन माइनस फोर को बाहर कर लेंगे तो फैक्टोरियल में एक और घट जाएगा तो एन माइनस फाइव हो जाएगा, equal to one by two हो गया। इसको इससे काट दोगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, टू का वन में होगा तो टू इक्वल टू क्या हो गया, एन माइनस फोर हो गया, और जब आप यहाँ से एन की वैल्यू निकालोगे तो एन इक्वल टू सिक्स आ जाएगा। तो यहाँ से भी आप चाहो तो कर सकते हो। यहाँ सब इतना करने की हमें ज़रूरत नहीं है, इतना करने की ज़रूरत नहीं है, हम बस यहीं से अपना एन की वैल्यू रख के निकाल लेंगे। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि एक ट्रेन की पांच सीटों पर तीन यात्रियों को बैठाने का कितना तरीका होगा। पांच सीटें हैं, तीन लोगों को बिठाना है, ये तो भैया डायरेक्ट फार्मूले पे है, पांच सीटें हैं, तीन लोगों को क्रम से बिठाना तो फाइव पी थ्री कर दोगे, फैक्टोरियल फाइव हो गया, नीचे क्या होगा फैक्टोरियल टू बनेगा, क्योंकि फाइव माइनस थ्री हो जाएगा टू बनेगा, और यहाँ से हो गया पाँच चार तीन और factorial two divided by factorial two, ये इससे कर देगा पाँच चौक बीस तीन साठ, यानी कि आप पाँच सीटों पर तीन यात्रियों को साठ तरीके से बैठा सकते हो। इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी, तो बहुत सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है। तीसरा है कि two zero four three eight अंकों द्वारा फाइव अंकों की कितनी संख्याएं बनाई जा सकती हैं, पाँच अंकों की कितनी संख्याएं बना बनाई जा सकती हैं जबकि पुनरावृत्ति संभव ना हो, रिपीटेशन नॉट अलाउड है, आपको एक अंक दोबारा नहीं लिखने हैं। और मैंने क्रमचय को चार भागों में बांटा था, जिसमें पहला था रिपीटेशन नॉट अलाउड, दूसरा था रिपीटेशन अलाउड, तीसरा था सिमिलर ऑब्जेक्ट यानी सिमिलर वस्तुएं जब आती हैं, एक समान वस्तुएं जब आती हैं, और चौथा आपका था साइक्लिक permutation यानी चक्रीय क्रमचय। तो चारों प्रकार को मैं पहले बता चुका हूँ। अगर आपने प्रीवियस वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, आपको वहाँ पर वीडियो मिल जाएगी, या फिर ज़्यादा कुछ नहीं करना है आपको डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको वहाँ पर वीडियो मिल जाएगी, या फिर आप किनारे में आई टैब क्लिक करोगे ना, वहाँ पर आपको वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। आओ करते हैं। अच्छा, करना क्या है इस क्वेश्चन को तो मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, इस क्वेश्चन को आप आराम से कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, do your self, है ना। आपको ध्यान ये रखना है कि पाँच अंकों की संख्याएँ बनानी है, उन पाँच अंकों की संख्याओं में कुछ संख्याएं ऐसी भी आएंगी जिनमें पहली स्थान पर जीरो आ जाएगा, पहले स्थान पर जीरो आ जाएगा, तो उसको आप माइनस कर दोगे, उसको आप हटा दोगे, क्योंकि अगर पहले स्थान पर जीरो आ गया तो संख्याएं पाँच नहीं चार अंकों की बनेंगी। तो हमें उन संख्याओं को बाहर कर देना है जिनमें जीरो पहले स्थान पर आएगा। तो इस क्वेश्चन को आपके लिए छोड़ रहा हूँ, इस क्वेश्चन को आप करके और आंसर कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। कह रहा है कि कलकत्ता शब्द के अक्षरों से कितने शब्द बनाए जा सकते हैं। सिंपल क्वेश्चन है permutation का, जिसमें एक लेटर दोबारा लिखा गया, यानी क्रमचय का तीसरा प्रकार है जिसमें कुछ वस्तुएं समान थीं। देखो सी है दो बार, ए है दो बार, टी है दो बार, है ना, एक जैसी है, समान है। तो कुल कितने हैं? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, कुल कितने हैं? आठ हैं। तो आठ लेटर्स को लिखने का तरीका फैक्टोरियल आठ हो गया, लेकिन इनमें कुछ एक जैसी हैं। सी दो बार है तो फैक्टोरियल टू लगा देंगे, इंटू ए दो बार है तो फैक्टोरियल टू लगा देंगे, और टी भी दो बार है तो फैक्टोरियल टू लगा देंगे, ठीक है, हो गया। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो factorial eight, eight into seven into six into five into four into three into two into one, और फैक्टोरियल टू की वैल्यू टू ही होती है तो two into two into two है ना। तो दो दूना चार दूना आठ से आठ कट गया, बाकी मल्टीप्लाई कर लो, सात छः बयालीस और पाँच चौक बीस, तीन सात दूना एक सौ बीस, एक सौ बीस का, एक सौ बीस का आप बयालीस में गुणा करोगे, है ना, तो ज़ीरो बारह दूना चौबीस और बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस और दो पचास, यानी पचास चालीस आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, जैसे इसमें कलकत्ता था वैसे इसमें कमेटी है। कितने लेटर हैं? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ लेटर हैं। तो नौ लेटर को लिखने का तरीका फैक्टोरियल नौ, और अब आपको देखना है कि इसमें एक लेटर कितनी बार रिपीट किया गया है। तो सी तो एक ही बार है, कोई दिक्कत नहीं, ओ एक ही बार है, यम दो बार है, यम दो बार है, टी दो बार है, ई दो बार है। तो factorial two into factorial two into factorial two, है ना। अब देखते हैं आंसर क्या है। देखो फैक्टोरियल टू का क्यूब दिया है, इसका मतलब आप लिख दोगे factorial nine divided by factorial two का क्यूब, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, है ना। बिल्कुल बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन आपके एग्जाम में permutation combination के आते हैं, ठीक है। ये दोस्तों अब बात करते हैं छठे प्रश्न की। इसमें आपको एक शब्द दिया गया है एमसेट, कह रहा है कि इसके अक्षरों से आप कितने शब्द बना सकते हैं जबकि दो स्वर एक साथ ना आए, आप दो स्वरों को एक साथ नहीं रखोगे, ठीक है। तो कितने लेटर हैं इसमें? एक दो तीन चार पाँच छः, छः लेटर हैं, जिनमें से तीन आपके पास व्यंजन हैं, तीन आपके पास स्वर हैं, ठीक है ना। व्यंजन कौन कौन से हैं भाई? एक है एम, एक, एक आपके पास है टी और एक आपके पास है सी। स्वर कौन कौन से हैं? एक है ई, फिर ए, फिर ई, यही तो ई ए ई, ठीक है। तो छः लेटर हैं, जो भी शब्द बनेगा वो छः लेटर का बनेगा। तो देखो एक दो तीन चार पाँच छः हो गया। एक काम करते हैं, हम पहले तीन व्यंजन को अरेंज कर लेते हैं। तो तीन व्यंजन को अरेंज कर लीजिए। मान लो यहाँ पर सी को रख दिया, यहाँ को, यहाँ पर एम को रख दिया, यहाँ पर मान लो मैंने टी को रख दिया, ठीक है, रख दिया। तो अब मैंने ये काम कर लिया, ठीक है। अब अगर आपने तीन व्यंजन को अरेंज कर लिया है तो अब इनके बीच में स्वरों को डालना है। ध्यान रखिएगा दो स्वरों को एक साथ नहीं रखना है। तो भाई या तो एक स्वर यहाँ पर आएगा, या तो यहाँ पर आएगा, या तो यहाँ पर आएगा, या तो यहाँ पर आएगा। भाई हम ऐसा भी कर सकते हैं कि सी के आगे या पीछे, एम के आगे या पीछे, टी के आगे या पीछे, ऐसा कर सकते हैं। तो आप देखें तीन व्यंजन आपके पास थे, उनको आपने अरेंज कर दिया। तो तीन व्यंजनों को अरेंज करने का तरीका होगा फैक्टोरियल थ्री और, और मतलब गुणा। अब आपके पास जगह कितने हैं? एक दो तीन चार, चार खाली जगह हैं। ये खाली जगह क्यों बने हैं? क्योंकि आपको दो स्वर एक साथ नहीं रखने हैं, मतलब आपको बीच में एक व्यंजन रखना ही पड़ेगा। तो एक व्यंजन के दोनों तरफ दो जगह हो गए, एक व्यंजन के दोनों तरफ दो जगह हो गए, एक व्यंजन के दोनों तरफ दो जगह हो गए। तो मतलब आपके पास कुल कितने जगह हैं? चार जगह हैं। अगर आपके पास कुल चार जगह है और स्वर आपके पास कितने हैं? आपके पास स्वर तो तीन ही हैं। तो इसका मतलब कि चार जगहों में तीन लोगों को अरेंज करने का तरीका होगा फोर पी थ्री, यानी फैक्टोरियल फोर। बोलो भाई, चार जगहों पे तीन लोगों को अरेंज करने का तरीका कितना हुआ? फैक्टोरियल फोर, क्योंकि आप इसको सॉल्व करोगे तो यही तो आएगा, यही तो आएगा, घूम फिर के फैक्टोरियल फोर ही आएगा, ठीक है। अच्छा, हमने क्या किया, हमने जो हमें करना था हमने कर लिया। हमने तीन व्यंजन को पहले अरेंज कर लिया, उसके बाद हमारे पास चार जगह खाली बच रही थी, उनमें हमने स्वर को बिठा दिया। हमने ध्यान रखा कि दो स्वर एक साथ ना आए, तो वो तरीका होगा फोर पी थ्री यानी कि फैक्टोरियल फोर। लेकिन इसमें भी एक लोचा ये है कि जो आपके पास स्वर दिए गए हैं ना, इसमें ई जो है वो दो बार दिया गया है। तो जब एक ही चीज़, एक ही शब्द, एक ही वस्तु, एक ही लेटर, एक ही अंक दो बार, तीन बार, चार बार समान रूप से हो तो हम क्या करते हैं, हम नीचे फैक्टोरियल लगा देते हैं। यानी कि ई दो बार था तो नीचे फैक्टोरियल टू लगा दिया। अब ये आपका आंसर बनेगा। फैक्टोरियल थ्री की वैल्यू सिक्स होती है, फैक्टोरियल फोर की वैल्यू जो आपकी होती है चार तिया बारह दूना चौबीस होती है, और बटे में दो आ गया, दो से काट दोगे चौबीस कट गया, बारह छक्का बहत्तर, यानी कि आपके पास कुल बहत्तर शब्द ऐसे बनेंगे जिनमें दो स्वर एक साथ नहीं आएंगे। आपका ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। बात आई समझ में? तो ये आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स था भैया। मैं आशा करता हूँ कि आप समझ गए होंगे। सातवें प्रश्न की कह रहा है fifteen C Three R equal to fifteen C R minus one, then find the value of R. ठीक है, तो सिंपल है, मैंने आपको एक, एक फार्मूला बताया था कि अगर N C X equal to N C Y हो देन ये हो जाता है X plus Y equal to N. मतलब अगर ऊपर की वैल्यू सेम हो, बीच में इक्वल का साइन लगा हो, तो नीचे दोनों का जोड़ ऊपर के बराबर होता है। अब यही कॉन्सेप्ट यहाँ पर लगाना है। फिफ्टीन सी थ्री आर है, फिफ्टीन सी थ्री आर है और fifteen C R minus one है। तो क्या करेंगे, इन दोनों को जोड़ देंगे, three R plus R minus one और ये किसके बराबर हो रहा, पंद्रह के। तो ये हो गया फोर आर माइनस वन को उधर ले जाओगे सिक्सटीन आएगा, फोर से काट दोगे तो आर की वैल्यू आ गई फोर एंड आपका बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, क्वेश्चन नंबर एट की बात करें तो लिखा है N C R divided by N C R minus one, ये आपको बताना है। ठीक है, बता देते हैं। एन सी आर क्या होता है, factorial N divided by factorial R N minus R. ये क्या होगा, factorial N upon factorial R minus one factorial N minus R plus one हो जाएगा, क्योंकि माइनस लगेगा तो ये जो आपका माइनस हो प्लस कर देगा। इससे तो ये कट गया और ये पलट जाएगा, तो ऊपर हो गया R minus one, R minus one और N minus R plus one divided by ये हो गया factorial R factorial N minus R. ठीक है, इसमें से आप आर को बाहर करोगे, जैसे आप आर को बाहर करोगे ये आएगा factorial R minus one factorial, और एक काम करते हैं, इसमें से इस वाले टर्म को बाहर करते हैं। जब आप इस वाले टर्म को बाहर करोगे N minus R plus one, इसको बाहर करोगे तो फैक्टोरियल के अंदर माइनस लग जाएगा, तो N minus R plus one minus one हो जाएगा और नीचे भी वही चीज़ होगी, आर को बाहर करोगे तो फैक्टोरियल आर माइनस वन आएगा और नीचे हो गया एन माइनस आर. ठीक है, इससे ये कैंसिल हो जाएगा और ये वन से वन कैंसिल हुआ तो एन माइनस आर ऊपर बचेगा, यहाँ इससे ये कैंसिल हो गया तो ऊपर बचा है N minus R plus one, नीचे बचा आर. तो ज़रा देखो N minus R plus one divided by R, आपका डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। दोस्तों नौवें प्रश्न की बात करें तो कह रहा है कि N plus one C three equal to two into N C two, तब आपको एन की वैल्यू बतानी है। तो आओ इसको भी कर देते हैं। एन प्लस वन है तो factorial N plus one upon में factorial three factorial N plus one minus three equal to two है into factorial N upon factorial two factorial N minus two. आपको एन की वैल्यू बतानी है। ठीक है, देखो भाई यहाँ पर है n plus one, n plus one को बाहर करोगे तो इसमें से एक माइनस होगा तो बचेगा आपके पास फैक्टोरियल एन। जब इसमें से एक घटाओगे तो केवल एन बचेगा। नीचे देखना, ये three minus minus three plus one है तो ये माइनस टू हो जाएगा, तो एन माइनस टू यहाँ पर ऑलरेडी है, इससे कैंसिल हो गया। नीचे आपके पास फैक्टोरियल थ्री यानी इसकी वैल्यू सिक्स हो गई, टू इंटू फैक्टोरियल एन। अच्छा यहाँ पर देखो फैक्टोरियल टू की वैल्यू टू होती है तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो केवल आपके पास फैक्टोरियल एन बचेगा, इससे ये कट गया। N plus one by six equal to कितना आया, वन आया, तो n plus one equal to six आया, यानी कि आपके पास एन की वैल्यू आ गई कितनी, फाइव, यानी कि आपका सी वाला ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर टेन की बात करते हैं। कह रहा है कि N C R minus one बराबर छत्तीस है, एन सी आर बराबर चौरासी है, N C R plus one बराबर एक सौ छब्बीस है, तब आपको आर का मान बताना है। क्वेश्चन सिंपल है लेकिन थोड़ा सा इसमें कैलकुलेशन करना है आपको। तो ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, इस क्वेश्चन को आपके लिए छोड़ रहा हूँ, do your self, है ना। तीनों को आप सॉल्व करोगे, तीन समीकरण बनेंगे, वहाँ से आपको आर की वैल्यू निकालनी है। तो एक बार खुद से ट्राई कीजिएगा, अगर आपसे आ जाता है तो कमेंट करके आप अपना आंसर देंगे, नहीं आता है तो आप ये भी कमेंट करके बताएंगे कि हमारा आंसर नहीं आया, हमने सॉल्व नहीं किया है या हम सॉल्व नहीं कर पाए हैं। तो नेक्स्ट क्लास में मैं आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगा। फिलहाल आपके लिए छोड़ रहा हूँ, इस क्वेश्चन को आप ज़रूर कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करते हैं। कह रहा है कि दस फूलों की सहायता से एक माला को कितने तरीके से बनाया जा सकता है। तो भैया साइक्लिक permutation यानी चक्रीय क्रमचय का ये क्वेश्चन है, मैंने आपको बताया था चक्रीय क्रमचय में दो चीज़ें होती हैं, एक क्लॉकवाइज एक एंटी क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज चलना, और एक होती है कि क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज ना चलना, है ना। तो जब हम किसी भी फूल की, मोती की, इन सब की बात करते हैं, जब माला बनाते हैं तो इसमें हम इस बात का बिल्कुल ध्यान नहीं रखते हैं कि हम किस फूल को किधर रख रहे हैं, क्लॉकवाइज चल रहे हैं या एंटी क्लॉकवाइज चल रहे हैं। तो जब हम लोग क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज स्थिति की बात नहीं करते हैं तो उसके लिए मैंने आपको एक फार्मूला बताया था, factorial n minus one divided by two, ये फार्मूला मैंने बताया था और इस फार्मूले को लगाओगे तुरंत आपका आंसर आ जाएगा। दस फूल हैं तो एन की जगह पर हो गया दस माइनस एक का फैक्टोरियल और बटे में लगा दोगे दो, दस में से एक निकल गया नौ, फैक्टोरियल नौ बटे दो, यानी कि आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है आपको। आगे बढ़ते हैं, बारहवें प्रश्न की बात करते हैं। कह रहा है कि पांच पुरस्कारों को चार बच्चों में कितने तरीके से वितरित किया जा सकता है, जबकि एक बच्चा एक पुरस्कार को एक से अधिक बार ले सकता है। तो भाई साहब देखिए ध्यान से, पुरस्कार कितने हैं आपके पास, एक दो तीन चार पाँच पुरस्कार हैं। एक पुरस्कार को चार बच्चों में बांटना है तो कितने तरीके से बांट सकते हैं, चार तरीके से। भाई चार बच्चे हैं, ए है, बी है, सी है, डी है। एक पुरस्कार को उठाया, उसको या तो ए को दे सकता हूँ, या तो बी को, या तो सी को, या तो डी को, तो उसको चार तरीके से। दूसरे पुरस्कार को उठाया, उसको या तो ए को, या तो बी को, या तो सी को, या तो डी को, उसको भी चार तरीके से। ऐसे ऐसे पांच के पांचों पुरस्कारों को हम इन चारों बच्चों में इतने तरीके से बांट सकते हैं, क्योंकि कंडीशन ये भी है ना कि एक बच्चे को आप एक से अधिक पुरस्कार दे सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। भाई एक पुरस्कार को उठाओगे या तो इसको दोगे या तो इसको या तो इसको या तो इसको, फिर से दूसरा उठाया या तो इसको देंगे या तो इसको या तो इसको या तो इसको, है ना। ऐसे ऐसे पांच पुरस्कारों को हम इतने तरीके से बांट सकते हैं। और इसके लिए मैंने आपको एक फार्मूला भी बताया था एन पावर आर वाला, ठीक है। तो चाहे आप फार्मूले से करें चाहे आप ऐसे बॉक्स बना के करें, दोनों तरीकों से आपका आंसर परफेक्ट आएगा। हालांकि बॉक्स वाले से कोई गलती नहीं होती है, मैंने आपको बताया था। तो फोर पावर फाइव यानी चार का पाँच बार गुणा करना है, चार गुणे चार गुणे चार गुणे चार पाँच बार, है ना। Four into four into four into five बार कर दोगे, चार सौ सोलह चौक चौंसठ और चार चौक सोलह, है ना, हाँ चौंसठ और सोलह, सोलह चौका चौंसठ और सोलह चौका छियानवे और छियानवे और छः कितना, एक सौ दो, यानी एक हज़ार चौबीस तरीके से आप पुरस्कार को वितरित कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में कह रहा है कि एक अष्टभुज में विकर्णों की संख्या होगी। बहुभुज की बात करते हैं ना, जैसे बहुभुज, ये फार्मूला लिख लीजिएगा। बहुभुज मतलब जिसमें एक से अधिक भुजाएं हों या एक या दो से अधिक भुजाएं, ऐसे भी बोल सकते हैं। बहुभुज में विकर्णों की संख्या, जैसे आपका त्रिभुज हो गया, यह एक प्रकार का बहुभुज है, चतुर्भुज हो गया, पंचभुज, षष्ठभुज, ये सभी बहुभुज होते हैं। तो बहुभुज में विकर्णों की संख्या जो होती है वो N C two minus N होती है, जहाँ पर जहाँ एन भुजाओं की संख्या है, एन क्या है, भुजाओं की संख्या है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में कह रहा है कि एक अष्टभुज में विकर्णों की संख्या कितनी होगी, तो अष्टभुज मतलब आठ भुजाओं वाली है ना, तो इसमें भुजाओं की संख्या कितनी है, आठ है, यानी एन का मान आठ आ गया। इसमें रख दो eight C two minus eight हो जाएगा, फैक्टोरियल एट अपान में factorial two factorial six minus eight, भाई आठ में से दो निकला छः, इसको सॉल्व करेंगे तो आठ सात और फैक्टोरियल छः बटे में फैक्टोरियल टू की वैल्यू टू होगी और ये फैक्टोरियल सिक्स हो गया, माइनस एट है, इससे कट गया, आठ से छप्पन, दो से काटोगे अट्ठाईस, अट्ठाईस में से आठ निकला कितना, बीस। तो आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चौदहवें प्रश्न में कह रहा है कि एक वृत्त पर आठ बिंदु हैं तब कितनी रेखाएं प्राप्त होंगी, ठीक है। आठ बिंदु हैं, पहली बात तो एक वृत्त है, इस पर आठ बिंदु हैं, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, मान लो ऐसे आठ है। अच्छा, एक रेखा को प्राप्त करने के लिए आपके पास कितनी बिंदु होनी चाहिए, तो किसी भी लाइन को अगर आप निकाल लाइन को खींचना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कम से कम दो पॉइंट की ज़रूरत है। इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिलाओगे तो एक लाइन बनेगा, इस पॉइंट को इससे मिलाओगे, इसको मिलाओगे, इसको मिलाओगे, है ना, इसको भी आप मिला दीजिए। तो ऐसे ऐसे बहुत सारे स्ट्रेट लाइन आप बना सकते हैं, लेकिन एक स्ट्रेट लाइन को बनाने के लिए कम से कम आपको दो पॉइंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो मतलब यह है कि कुल पॉइंट आपके पास कितने हैं वो आपको पता होना चाहिए।
उनमें से आप क्या करोगे, दो पॉइंट को सेलेक्ट करोगे। तो आठ में से दो बिंदुओं को जब हम चुनेंगे तब हम एक रेखा खींच सकते हैं, यानी eight C two, eight C two जो होगा ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, है ना। और एट सी टू की वैल्यू कितनी आएगी, एटी टू आएगी। कैसे आएगी, अभी यहाँ पर निकाले थे ना, factorial eight upon factorial two factorial six, इसको सॉल्व करोगे eight seven into factorial six divided by two into factorial six, इससे कट गया आठ सते छप्पन, दो से काटोगे अट्ठाईस, यानी कि आपका राइट आंसर आएगा अट्ठाईस। भाई एक रेखा को खींचने के लिए हमें दो बिंदुओं की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आठ बिंदु हैं तो आठ में से आप दो बिंदुओं को चुन लीजिए, आप उतनी रेखाएं खींच सकते हैं, ठीक है। तो चौदह क्वेश्चन हो गए हैं। पंद्रहवें क्वेश्चन की बात करते हैं। कह रहा है कि बारह बिंदुओं से कितने त्रिभुज बनेंगे जबकि सात बिंदु एक ही रेखा पर हैं। त्रिभुजों की संख्या बतानी है। देखिएगा कुल कितने बिंदु हैं, बारह। आप जानते हैं कि त्रिभुज को बनाने के लिए, त्रिभुज को बनाने के लिए कितने बिंदुओं की ज़रूरत पड़ती है, तीन बिंदुओं की ज़रूरत पड़ती है, है ना, तीन बिंदुओं की ज़रूरत पड़ती है। तो कुल कितने बिंदु हैं, बारह। बारह में से हम तीन बिंदुओं को चुनेंगे तो हम एक त्रिभुज बना सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें लफड़ा ये है, कह रहा है कि सात बिंदु जो हैं वो एक ही रेखा पर हैं। अगर एक ही रेखा पर बिंदु हैं ऐसे तीन चार पाँच छः ये बिंदु हैं, अगर, अगर सात बिंदु, सात बिंदु एक ही रेखा पर हैं तो इनसे आप त्रिभुज नहीं खींच सकते हैं। एक ही रेखा पर अगर बिंदु हैं तो उनसे त्रिभुज नहीं खींच सकते हैं। त्रिभुज हम तब खींच पाएंगे जब बिंदु जो है वो एक ही रेखा पर ना हो, अलग अलग हो, है ना, अलग अलग हो। तो बारह में से तीन को आप चुनोगे तो आप त्रिभुज बना सकते हो, लेकिन इनमें सात बिंदुएं ऐसी हैं जो एक ही रेखा पर हैं, मतलब हम उनको हम हटा देंगे। क्यों? क्योंकि वो हमारे किसी काम के नहीं है। अगर हमें त्रिभुज खींचना है तो हम एक ही रेखा पर पड़ने वाले बिंदु की हमें ज़रूरत नहीं है। तो हम सात सी थ्री वो हम हटा देंगे। सात ऐसे बिंदु हैं जिनसे हम त्रिभुज नहीं बना सकते, उनको हम माइनस कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। सॉल्व कर लेते हैं इसी को, इसी को सॉल्व कर लेते हैं। Twelve factorial three factorial nine minus factorial seven upon factorial three factorial four, है ना। तो बारह ग्यारह दस और ये फैक्टोरियल नौ हो गया, ये आ गया छः, ये आ गया फैक्टोरियल नौ, ये इससे कट जाएगा। फैक्टोरियल सेवन को आप तोड़ोगे तो सात छः पाँच और फैक्टोरियल फोर हो गया, नीचे छः हो गया, फैक्टोरियल फोर हो गया, ये इससे कट जाएगा, ठीक है। तो बारह का ग्यारह में गुणा करोगे तो कितना आएगा, एक सौ बत्तीस और दस, यानी कि आ गया आपका तेरह सौ बीस बटे में छः माइनस सात छः पंचे तीस और ये आ गया दो सौ दस बटे में छः, घटा लो ज़ीरो, दो में से एक निकल गया एक, तीन में से दो निकल गया एक, ये आ गया ग्यारह सौ दस बटे में कितना छः। काटा पीटी कर दो तो पहले तो दो से काट दोगे, दो तीन छः, दो पंचे दस, एक ग्यारह, दो पंचे दस, एक ग्यारह, दो पंचे दस, और तीन से काटोगे तीन एकम तीन, तीन उठे चौबीस, तीन पचे पंद्रह, एक सौ पचासी, यानी कि आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों इस तरह से, इस तरह से आपके सामने क्वेश्चन permutation and combination के आएंगे। मैं आशा करता हूं कि आपको ये क्लास समझ में आई होगी, आपको इस क्लास में आनंद आया होगा। क्लास कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी फ़ायदा हो पाए। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए ताकि आपको रोज़ नए नए वीडियोज़ मिलते रहें। मिलते अगली क्लास में, अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद।